Hello guys, welcome to Vidya Laxmi coaching. Guys, मैं आप लोगों के लिए आज class ten chapter one geography जो कि संसाधन एवं विकास लेकर आए हैं। तो इस चैप्टर में आप लोगों का आज क्वेश्चन और आंसर बताने वाले हैं और आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर से रिलेटेड एक्सप्लेन एवं बेसिक क्वेश्चन बता चुके हैं, वो वाला वीडियो जाकर आप लोग देख सकते हैं। ओके, तो चलिए आज हम लोग संसाधन एवं विकास से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसका आज हम लोग आंसर बताने वाले हैं। ओके, तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखे हैं, फर्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखे हैं कि लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है। तो लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? क नंबर में है नवीकरण संसाधन, और फिर ख नंबर में है प्रवाह, ग में है जैव, या घ में है आपका नवीकरणीय और नवीकरणीय योग्य। तो इसका आंसर होंगे घ नंबर, अनवीकरणीय योग्य। ओके, फिर देखिए दूसरा में है कि ज्वारीय ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन नहीं है। क में है पुनःपूर्ति योग्य, फिर आपका ख में है अजैव, ग में मानवकृत, या घ में अचक्रीय। तो इसका आंसर होंगे अजैव। ओके, चलिए फिर हम लोग चार तीन नंबर क्वेश्चन की ओर देखते हैं। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में से मुख्य कारण क्या है। तो तीन का इसका आंसर होंगे वन अधिक सिंचाई। ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं फोर नंबर के क्वेश्चन। बोल रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस प्रांत में सीढ़ीदार यानी सोपानी खेती खेती की जाती है। तो पंजाब में, उत्तर प्रदेश के मैदान में, हरियाणा में, या फिर उत्तराखंड में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका उत्तराखंड, घ नंबर। ओके, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फाइव नंबर दे रखे हैं कि इनमें से किस राज्य में काली मृदा मुख्य रूप से पाई जाती है। तो जम्मू और कश्मीर, राजस्थान, महाराष्ट्र या झारखंड। तो इसका आंसर होंगे कि महाराष्ट्र। ओके, चलिए फिर हम लोग दूसरा नंबर बढ़ते क्वेश्चन, दूसरा नंबर क्वेश्चन दे रखे हैं कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में दीजिए। ओके, तीस से ज़्यादा भी हो सकते, कम भी हो सकते, कोई दिक्कत नहीं। तो टू का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तीन राज्यों के नाम बताइए जहाँ काली मृदा पाई जाती है, इस पर मुख्य रूप से कौन सी फसल उगाई जाती है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए दो का आंसर है कि तीन राज्य जहाँ काली मृदा पाई जाती है वो है गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। फिर इसमें लिखना है कि ऐसे मिट्टी में मुख्य रूप से कपास उगाई जाती है। ओके, बोला कि पूर्वी तट की नदी डेल्टाओं पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है, इस प्रकार की मृदा की तीन मुख्य विशेषताएं क्या है। ओके, ये आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन है। तो चलिए फिर हम लोग इसका उत्तर देखते हैं। देखिए दूसरा उत्तर होंगे कि पूर्वी तट के नदी डेल्टा में जलोढ़ मृदा पाई जाती है। इस प्रकार की मृदा की मुख्य विशेषता है। हाइफन तक रोल एंड छोड़ दीजिएगा और नंबर वाइज लिखना, ठीक है। एक नंबर या ए नंबर देकर लिखना है कि जलोढ़ मिट्टी का निर्माण नदियों द्वारा लाए गए अवसादों से होता है। फिर बी नंबर देकर लिखना है जलोढ़ मृदा सभी फसलों के लिए उपयुक्त होती है और काफ़ी उपजाऊ होती है। फिर तीन नंबर या सी नंबर देकर लिखना है यह देश की महत्वपूर्ण मृदा है जो देश के एक विस्तृत क्षेत्र में फैली हुई है। फिर हम लोग बढ़ते हैं थ्री नंबर क्वेश्चन की ओर। देखिए टू का थ्री नंबर क्वेश्चन है कि पहाड़ी क्षेत्र में मृदा अपरदन की रोकथाम के लिए क्या कदम उठाने चाहिए। देखिए थ्री का उत्तर होंगे कि पहाड़ी क्षेत्र में मृदा अपरदन की रोकथाम के लिए निम्न कदम उठाए जाने चाहिए। एक नंबर लिखना है ढाल वाली जमीन पर समोच्च रेखाओं के समांतर हल चलाने से ढाल गति कम होती है। ऐसे क्षेत्र में समोच्च जुताई को प्राथमिकता दी जाती है। फिर टू नंबर देखे लिखना है कि ढालू जमीन या ढाल जमीन पर सोपान बनाए जाने चाहिए। फिर तीन नंबर देखे लिखना है कि फसलों के मध्य में घास की पट्टियां उगाकर भी मृदा अपरदन कम किया जा सकता है। फिर चार नंबर देकर लिखना है कि मृदा अपरदन को रोकने के लिए पशुओं द्वारा चराई विशेषकर पहाड़ी भागों में सीमा से अधिक न हो। ओके, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए टू का फोर नंबर क्वेश्चन दे रखे हैं, जैव और अजैव संसाधन क्या है, कुछ उदाहरण दीजिए। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। तो देखिए पहले आपको जैव संसाधन लिखकर डैश देना है और लिखना है कि वे संसाधन जिनमें जीवन व्याप्त होते हैं एवं जीवमंडल पाए जाते हैं उसे जैव संसाधन कहते हैं। जैसे हमें लिखना है मनुष्य, पशु, वनस्पति। ओके, फिर अजैव संसाधन लिखकर डैश देना है और लिखना है कि ऐसे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से निर्मित होते हैं उसे अजैव संसाधन कहलाते हैं, जैसे पवन, जल, जीवाश्म, ईंधन। ओके, चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं फिर थ्री नंबर क्वेश्चन की ओर। देखिए थ्री का वन नंबर क्वेश्चन दे रखे हैं कि भारत में भूमि उपयोग प्रारूप का वर्णन करें। वर्ष 1960 से 61 से वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं हुई, इसका क्या कारण है? तो चलिए उत्तर की ओर बढ़ते हैं। देखिए थ्री नंबर का वन उत्तर है कि भारत में भूमि इस्तेमाल का निम्न प्रारूप है। आप लोग को नंबर वाइज लिखना है। देखिए ए नंबर है कि भारत के कुल इलाकों में केवल चौवन प्रतिशत हिस्से पर ही खेती की जाती है। फिर बी नंबर देखे लिखना है कि भारत का संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्रफल बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर है, लेकिन इसके तिरानबे प्रतिशत भाग के ही भू प्रयोग आंकड़ा उपलब्ध है। फिर सी नंबर देख कर लिखना है कि लगभग छः पॉइंट टू प्रतिशत भूमि बंजर भूमि है जो कृषि के लिए अयोग्य है, जो कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है। ओके, फिर आप लोगों को डी नंबर या फोर नंबर देकर लिखना है कि वनों के अंतर्गत भूमि का हिस्सा लगभग बाईस प्रतिशत है, जो कि पारिस्थितिकी संतुलन के लिए आवश्यक तैंतीस प्रतिशत से काफ़ी कम है। फिर उसी में एक लाइन छोड़कर लिखना है कि वर्ष 1960 से इकसठ से वनों के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि न होने के निम्न कारण है। ए नंबर देकर लिखना है कि भारत में तीव्र जनसंख्या के कारण अतिरिक्त जनसंख्या के भरण पोषण के लिए भूमि का उपयोग किया जा रहा है। फिर बी नंबर देखकर लिखना है कि वनों की अंधाधुंध कटाई हुई है तथा नए पेड़ कम लगाए हैं। फिर सी नंबर देकर लिखना है कि नगरों, बस्तियों, उद्योगों, सड़कों एवं रेलमार्गों के विस्तार के कारण भी वन क्षेत्र के विस्तार में कमी आई है। ओके, फिर अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का टू नंबर की ओर। देखिए थ्री का टू नंबर क्वेश्चन है कि प्रौद्योगिक और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपभोग कैसे हुआ है। तो चलिए इसका बढ़ते उत्तर की ओर। देखिए थ्री का टू नंबर उत्तर होंगे कि प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के चलते संसाधनों का अति इस्तेमाल हुआ है। इसके कारण निम्नलिखित हाइफन देकर छोड़ देना है और नंबर वाइज लिखना है। ए नंबर या वन नंबर देकर लिखना है कि आर्थिक विकास कई प्रकार के नई संसाधनों का दहन करने के लिए बाध्य करता है, जिससे उनका अति दहन होता है। और फिर बी नंबर या टू नंबर देकर लिखना है, जब किसी देश में प्रौद्योगिकी के विकास के परिणाम स्वरूप आर्थिक विकास होता है तो वहाँ के लोगों के जीवन स्तर में वृद्धि होती है। फिर नंबर थ्री या सी नंबर देखकर लिखना है कि प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के आपस में अंत संबंधित है, अतः इसके फलस्वरूप संसाधनों का अति इस्तेमाल हुआ है। ओके, यहीं पर आपका चैप्टर कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको अच्छे लगे होंगे।